कुछ दिनों पहले कोटरा के सुल्तानाबाद क्षेत्र में एक नौ वर्षीय मासूम बच्ची के साथ दुष्कर्म के बाद हत्या किए जाने का मामला सामने आया था और इस मामले में विष्णु धामोरे को गिरफ्तार किया गया था और केस की सुनवाई चल रही थी। इसी के चलते जिला अदालत ने विष्णु भामोरी को दोहरे मृत्युदंड की सजा सुनाई है। इसमें एक सजा हत्या के लिए है और दूसरी सजा दुष्कर्म के लिए दी गई है। इसके अलावा अदालत ने अप्राकृतिक कृत्य अपराध में उम्र के अपहरण व सबूत छिपाने के अपराध में सात साल की कैद और चार हजार रुपए की जुर्माने की सजा भी सुनाई है। दरअसल आठ जून को कोटरा के सुल्तानाबाद की मांडवा बस्ती में रहने वाली एक बच्ची तकरीबन रात के आठ बजे के करीब कुछ सामान लेने गई थी, लेकिन फिर वो घर नहीं लौटी। जब काफी देर तक वो घर नहीं पहुंची तो घर वालों ने पूछताछ की तो दुकान वाले ने बताया कि वो 10 से 15 मिनट पहले ही सामान लेकर निकली है। बच्ची को तलाशा गया लेकिन वो नहीं मिला। वहीं दुष्कर्म का अपराधी रात भर बच्ची के परिवार वालों के साथ बच्ची को ढूंढने का नाटक करता रहा और सुबह तकरीबन पाँच बजे बच्ची का शव घर के बाजू में स्थित नाले में मिला। इसके बाद बच्ची का पोस्टमार्टम किया गया और बच्ची की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ये सामने आया कि बच्ची के साथ हत्या से पहले दो बार और हत्या के बाद एक बार दुष्कर्म और अप्राकृतिक कृत्य किया गया है। जब विष्णु के घर की तलाशी ली गई तो वहां से बच्ची की चूड़ियां मिली। पुलिस द्वारा कॉल डिटेल निकलवाई गई और उसे खंडवा से पकड़ा गया, सिर्फ अदालत में पेश किया गया। विष्णु ने बताया कि वो रात भर बच्ची को ढूंढने का नाटक करने के बाद सुबह सुबह बच्ची की लाश नाले के किनारे रखाया था। पुलिस ने चार दिन में विष्णु के खिलाफ अदालत में चार्जशीट पेश की और विष्णु के खिलाफ आईपीसी की धारा तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छाछठ, तीन सौ छिहत्तर और तीन सौ दो सहित अन्य धाराओं के तहत मामले दर्ज किए गए। राजधानी की अदालत ने दुष्कर्म के मामले में फांसी की ये चौथी सजा सुनाई है और इसके पूर्व तत्कालिक जिला न्यायाधीश रेणु शर्मा ने अभियुक्त दिलीप बनकर को विशेष न्यायाधीश साइदा बानो रहमान ने अभियुक्त मुस्तफा को फांसी की सजा सुनाई थी। इसके अलावा जिला न्यायाधीश शैलेंद्र शुक्ला, सुषमा खोसला भी एक एक मामले में फांसी की सजा सुना चुके हैं। दुष्कर्म और हत्या के इस मामले में पुलिस द्वारा भी तत्परता दिखाते हुए घटना के चार दिन बाद ही चालान पेश कर दिया गया था और चालान पेश करते समय चौंतीस गवाहों की सूची भी पेश की गई थी और मामले में सबूत जुटाने के लिए पुलिस ने डीएनए टेस्ट और आरएसएल जांच करवाई थी और ये सभी चीजें अदालत के फैसले में महत्वपूर्ण सबूत के रूप में सामने आई, जिसके बाद अदालत द्वारा गुरुवार को सत्तावन पन्नों का फैसला सुनाया गया और दुष्कर्मी और हत्यारे को दोहरे मृत्युदंड की सजा सुनाई गई। मध्य प्रदेश में फांसी के मामलों की बात की जाए तो 2019 में सात लोगों को फांसी की सजा सुनाई जा चुकी है और उनमें छह मामले दुष्कर्म और दुष्कर्म के बाद हत्या जैसे हैं। वहीं 2018 में 21 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई थी और ये आंकड़ा मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा है, क्योंकि अभी तक किसी भी राज्य में 21 लोगों को फांसी की सजा नहीं सुनाई गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.